प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद नेवर मिस अनाधर अप्डेट नमस्कार दोस्तों मैं परदीव दूबे आज ये बात करने वाला हूँ यह दीवी फाइनल्स के एप के बारे में लोग अक्सर हमसे सवाल पूछते हैं कि मैंने जो है यह दीवी फाइनल्स से लोन लिया था और मैं इस एप में लोगिन करना चाहता हूँ तो इस एप को लोगिन नहीं कर पा रहा हूँ तो आज मैं आपको HDB Finance का जो एप है इसको मैं लोगिन करके दिखाऊंगा और कैसे लोगिन होगा मैं इसके बारे में आपको जानकारी देने बाला हूँ तो मैंना निवेदर नहीं एप वीडियो बहुत खास होगा आप तुरू से लेके अन्तक हमारे संग बने रहेगा तभी आपको जानकारी मिल पाएगी तो आपको प्लेश्टोर ओपिन कर लेना है प्लेश्टोर के सर्च बारे में आपको टाइप करना है HDB Finance जैसे आप सर्च करोगे तो आपके सामने ऐसा एप पुल के आ जाएगा तो आपको ऐसा रहेगा इसका लोगो तो आपको इसी एप को डाउनलोड करना है तो मैंने डाउनलोड कर लिया है तो मैं इसको जो है ओपन करता हूँ तो आपको ओपन वाले ओप्सन पर किलिप करना रहेगा जैसे आप ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरीके से खुलना चालू हो जाएगा तो यहाँ पे आप से बोला जा रहा है आप पना मुवाइल नंबर डालिए तो जो आपका मुवाइल नंबर या जी फाइनेंस में जो रजिस्टर है कि आप वही नंबर इससे में डालिएगा और अलाउ का option बोलेगा तो आप अलाउ कर देगा इसको जो है इसके बास आपको request otp पे क्लिक करना रहेगा है ऐसे आपको नंबर डालने के बाद request otp पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक otp आएगा मैं आपको दिखा रहा हूं तो यहां पर दोखो एक OTP आएगा दोखो OTP आ गया है 72,45,98 नहीं मैं फटा-फट यहां पर OTP डाल देता हूं 72,45,98 तो मैंने OTP डाल दिया मैं verify OTP क्लिक करता हूं जैसे मैं क्लिक करूंगा तो कि यहां बुला जा रहा है कि आप कहा हो गया है आप मुस्थे यहां पे आपको उपर के साइड में आपको MPN 3 बनाना है तो चार अंग का कोई भी 3 आप यहां पे डाल देना मैं आपको बता रहा हूँ तो आपको वहां पे चार डीड का MPN 3 डालना है और यहां पे पेन कार का नंबर डालना है और यहां पे डेट बर्स डालना है और यहां पे इंटर अकाउंट नंबर जो आपका लोन नंबर है आपको डालना है आपका पीरगी फाइनल्स का, बट एक सर्त है, आपका एक एमाई पुरा हो गया होगा, तभी आपका इसमें जनकारी सोग करेगा, अगर मालो आपने या इट पाइनल्स अगर लोन तरवा लिया है, और आपका एक एमाई बेंक से कट जाने के बाद, चार से पाँच गिन बाद तभ इसमें तो सौप करेगा, बातें आपका सकशрашाग सूंचारी, बातें आपको सकस्ष बताएगा, आप लोगिन आपका लोगिन हो जाएगा, आपका MY कितना नहीं नहीं है profitable, प्हज़ी फाइन्स में आपको वही डालना है आपका पेन कार्ट का नमबर डालना है और आपका लोल अकाउंट नमबर डालना है अटा पोड़ ठील करके आपको मैं बता रहा हूं आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने जो है सारे जानकारी फिल कर लिया है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो तो मेरा निवेदा रहा कि अगर आप गलत जानकारी फिल करोगे तब भी एक्टिवेट हो जाएगा बट आपका कोई भी जानकारी सो नहीं करेगा इसमें एक पिर्फास बात ए है तो आप लोग सही जिर्फील करोगे तभी आपका फंक करेगा जो लोन अपकॉंट नंबर है उस में डालना है डालकि आपको नीटिये वाले एक्ष्ण पर एक्टिवेट करना है तो मैं फटा फट यहां पर एक्टिवेट पर किलीक करता हूं जैसे आप क्रिक करोगे आपके सामने देखो ऐसा खुल के आ जाएगा तो यहाँ पर आपका जो इंटर लोगिन आपने डाला था NPM डालावाद शार्ज का और डाल के आपको लोगिन करना रहेगा तो मैं फटा फट डाल के लोगिन कर लेता हूं आप लोग देख सकते हो मेरा यहाँ पर खुल के आ गया है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरा दो लोन चल रहा है और यहाँ पर जो मेरा लोन है तो को मैंने परशनल लोन के लिए अप्लाई किया था तो यह मेरा जो है नहीं अप्रूब हुआ तो यह मेरा दोको तो, आपको एग सो करेगा आपको एक बातों का दिहान देना है इसे увue किसे में आपको गलत जानकरी की ने तो हो जाएगा सो करेगा 9 को का इसमें कितना पैसा आपका बेंक से क्रटा है, वो कृs करेगा इसमें आपका सब कृस करे अगर शू करेगा और nearby कर सकते हो तो हीरा दिक्नत खोता है अप काल सबूस्थ अगर से बात करना है तो की कस्ट्टमर के नंबर और भेया है में आपको customer के number screen पे देता हूं आप लोग note कर लेना इसी screen के मैं customer के number देने वाला हूं तो आप लोग note कर लेना तो मैंने आपको सारे जनकारी बताने कोरी कोशिस की है आप net document का home सब कुछ यहां से कर सकते हो कोई दिक्त नहीं होगा आपका e-mail क्या है किता जमा हुआ है सकती का सोच चेट कर सकते हो तो आपको मैंने उस सारी बाते बता दिया है अगर इसके बारे में कोई आपको दिक्कत आ रहा है तो आपको उससे पूछ सकते हो आपका loan account number अगर आपको नहीं पता है तो आप customer care में बात करके पता कर सकते हो customer care का number मैंने screen पे दे दिया है आपको जो भी जानकारी नहीं पता है आप customer care में call करके पता कर सकते हो बस एक करना ता वीडियो अच्छी लगी लाइक सेर करना आपके मन में कोई भी सवाल तो कमेंट करना फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम